नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तो आज हम बात करेंगे 69 जास इच्छक बर्षी की latest updates का है तो दोस्तो आज हम सबसे पहले दिन बर के updates देखने वाले हैं दोस्तो सबसे पहला सवाल आज की सुनवाई के बाद क्या होगा फैतला जिया दोस्तो जस्त आप क्या फैतला सुनाएंगे और दोस्तो दूसरा बड़ा सवाल क्या 40 और 45 की जीत पक्की हो चुकिए जिया दोस्तो आप ही बच्चों के ये messages viral हो रहे हैं कि 40 और 45 का पच्छे आखिर क्या है सच उसके बाद दोस्तो फाइनल कट आप को लेकर discuss होगा और दोस्तो जाने के किसका पच्छे मजबूत तो दोस्तो अगर अभी तक आपने पूरी सुनवाई ना देखिए आज की कोट में क्या सुनवाई हुई है शुरू से लेके अंतर तक तो दोस्तो आप इस वीडियो में ही पूरी वीडियो देखेंगे सुरू से लेके अंतर तक तो आपको पूरा चीज समझ में आ जाएगा आखिर आज कोट में हुआ क्या देखिए कापी बच्चों को पूरा चीज मामला नहीं पता होता तो दोस्तों आप जब तक पूरा मामला नहीं देखे सुरू से लेके अंतर तक तब तक आप खाली ऐसे ही बोलतेंगे कि कुछ भी तो लेकिन दोस्तों देखे लाश्ट की बात सुनने से कुछ नहीं होता देखे आपको अगली डेट 6 नॉमबर मिली है यह बात तो हार एक बच्चे को पता होगा कि अगली जो आपके सुनवाई हो होने वाली वो 6 नॉमबर 2019 होगी तो दोस्तों एक लंबी डेट मिले आपको आज 22 अक्टूबर थी तो 22 सीधे छे तारिक की डेट तो दोस्तों आप लोग देख रहे होंगा सीधे 15-15 दिन का डिफरेंस मिल रहा है तो यह बात तो दोस्तों मुने आपको पहले बताया थी कि सिच्छक बरती में जो केसेश चलते हैं वो समय तो लगता है तो वही आखिर समय देखने को लग रहा है कि समय तो लगेगा लेकिन एक अच्छी बात ही होई आज 65 की तरफ से जो भी समिसन था सब कुछ फाइनल कंप्लीट हो गया जी या दोस्तों आज 60 की टीम को जो बोलन करते हैं दोस्तों कि जो 65 की टीम में मुद्दा उठायाता तो उसी का दोस्तों सीधे वो आंतर करने के पूरी कोसिस करेंगे देखे दोस्तों एक सवाल आ रहा है आपके मन में और एक बड़ी अब्रेट भी थी कि जस्त आमने आखिराज क्या का कैसे क्या हुआ तो दोस्तो उसकी तो पूरी अप्डेट साफ इस वीडियो में देखी लेंगे लेकिन दोस्तों पहले ये बात जो वाइरल हो रही उसकी बात सचाई आपको समझने जरूरी होगी क्या 40-45 की जीत है पकी देखे दोस्तों आपकी जो 60 और 65 टीम है वो 7 जनुरी को जो 47 देश था वो उसक आपको सब कुछ तयार था अगर आपके मन में कुछ था ही नहीं तो दोस्तों इसलिए आप लोग जो मैसेजिस वाइरल होते है उसमें 40-45 की जीत का ज्यादा जिक्र होता है रीजन यही होता है दोस्तों तो आपके 8000 पांतों का दोस्तों पार्ट 2 बता दिया जाता उनुन वो सिर्फ आओसीफ इसी चछक भरती केंपी इसने कुछ कहा भी तो लेकिन दोस्तों को देखतें कि आउतके में और लेकीन देखते हैं दोस्तों कूंकि काफि काफि जज साब इस बार दोस्तों कृफि़ए करेंगे क्योंकि यह डवल耶 तो इसके बाद आपका मामला जाएगा सीधे सुप्रीम कोट ठीक है तो इसके बाद दोस्तों आप लोग को तो पता है सुप्रीम कोट से के मामला पहुंचेगा और बच्चों के मन में बात रहती कि अंतरीम राथ पर आपको नौकरी कम मिलेगी देखी जब 60 और 65 टीम अगर आपको लगता है कि 40-45 की जीतने बाद अंतरीम राथ मिलेगा दोस्तों फिर तो ऐसा नहीं होने वाला क्योंकि सरकार बिल्कुल नहीं चाहेगी कि 40-45 पर नौकरी दी जाए तो सिंपल थी बात है 250 अगर जीतेगा तो अंतरीम राथ दिया जा सकता है अन्यसा दोस्तो जब तक मामला आपका सुप्रीम कोर्ट में विचारा दीन रहेगा तो वहां तो जो मामला फाइनल होगा उसके बाद आपको नौकरी मिले कि तो यह बात अब बहुत अच्छे समझ गयोंगा देखे आज कि दिन पच्छे किसका मजबूत है दोस्तों हम कह सकते है कि 40-45 का प पूरी तरीके से यह सेटेस्वाइड नहीं कर पाएं जस्ता आपको इसलिए दोस्तों कहा जा सकता है कि जो आपके 40-45 की टीम है उनका पच्छे 60-45 की तुलना में थोड़ा सा ज्यादा है तो दोस्तों ऐसी बात नहीं कि 40-45 भी जीच चुके क्योंकि अभी देखे आप इन पर जो सुनवाई और अंतिम मोड पर जो सुनवाई दोस्तों डेवल पिच में वो अगली दोस्तों 6 नॉमबर से सुरू हो जाएगी तो ज्यादा समय दोस्तों नहीं लगेगा तो चलिए अगली वीडियो में मिलते हैं और भी अप्डेट के साथ फिलाल दोस्तों इस सबसे पहले आज क्या होता है कि आपके तीवारी सर्व बहाई को सुबारम करते हैं जी हैं दोस्तों आज की बहाई सर्व के द्वार सुरू की जाती है उसके बार दोस्तों एक दिसंबर 2019 के विज्ञापन में कोई कटाप का जिक्र नहीं है तो रिजल्ट कैसे जारी हो सकता है ठीक है उसके बाद दोस्तों बात होती ही कि इलाहबाद के और लखनों के जज्जमेंट में कुछ कटाप का जिक्र है और वो कटाप 7 जनवरी 2019 को लागू किया गया था उस दोस्तों हुआ क्या कि my lord what is the minimum तीवारी सर जी ने पूछा ठीक दोस्तों उन्होंने पूछा कि जस्ताप जी यह बताई कि what is minimum क्या minimum होता है फिर दोस्तों पेश 55 rule 2x ठीक है दो गुना की समानता कोट ओडर के माधयम से समझा रहें तीवारी सर सिंगल बेंच ने apex कोट को भी अवो मानना की है cry करके ठीक दोस्तों यह बात केई गई सिंगल बेंच ने भी फिर से की गई, if minimum should look like minimum, then minimum is 0, and 0 cannot be allowed, सर तिवारी सब ने ऐसा कहा, ठीक है थे कि minimum बाई सबसे शोटा तो आपका 0 ही होता, और 0 आपका allow नहीं है, ऐसा समझा रहे थे, फिर single bench में, emotional card खेल कर हमारे याच्यों के विपच्छीों ने गुमरा करके भाराग के साथ, कम passing mark भी मांग लिया था, supreme court का order ऐसा नहीं है, तो दोस्तों यही बात कही जारी कि जो single bench में, आप लोग को पता होगा, कि पहले तो उनको भाराग भी दिया गया, उसके बाद दोस्तों passing mark कम करके, emotional, जी यहां दोस्तों होता नहीं, emotional करकर के जीतन जाना, तो कुछ ऐसी बात रखी गए, दोस्तों, फिर क्या हुआ, कि single bench, beyond the demand of read petition, ठीक है, कैसे फैसला नहीं दे सकती है, 40-45 का फैसला डिमांड नहीं था, ठीक है दोस्तों, उसके बाद दोस्तों बात होती है, well argument is going by तिवारी सर, अच्छी चल लई थी, फिर पंका सर, टू तिवारी जी, पुराने परिच्छा की बात हो चुकी है, तिवारी सर, हम अपने तरह से रखना चाहते हैं, फिर दोस्तों क्या होता है, सिच्छा मित्र का कहना है, अधिक अंक, आप हमें बाहर करने के लिए लगाया गया है, तो पिछली बार में क्या कोई सिच्छा मित्र फेल नहीं हुआ, ठीक है दोस्तों, उसके बाद बात होती ही, जब हम नए परिच्छा में भाग ले रहे हैं, तो नियम पुरानी परिच्छा के कैसे लग सकते हैं, यह बात तक दोस्तों यहां तक पहुचीं, फिर उसके बाद दोस्तों क्या होता है, अगर आप कैरियर के प्रती गंबीर हैं, तो आप अधिक्तम का प्रयास करेंगे, सर सिंगल बेंच ने क्या सोच कर कंडिशनर किया कि इस पर प्रस्णचिन है, वही ओर्डर दोस्तों सश्टेन नहीं किया जा सकता है, तो दोस्तों ये सब बातें चल रही हैं, तो आज की बहुत काफी जोड़दार तरीके दे रखी जा रहे हैं, देखिए हर बार आपके साथ पैसे टीम ने दोस्तों वही किया, सरकार की पावर हर बार जैस्सा आपको दिखाने की कोशिज की जा रही है, फिर दोस्तों देखतें उसके बाद क्या हुआ, फिर दोस्तों आपकी पिछली भरती में जित कटाप पर आज सफल हुए, इस बार नेचर आफ इज्याम बदलने के बाद भी वही कटाप की मांग करना पूर्था अनुचित है, तो ऐसी बाद दोस्तों हो रही थी आपके कोट में, फिर दोस्तों क्या हुआ, कि कहा गया कि सिच्छा कुछ देख से क्या है, तिवारी जी, तो दोस्तों एक अच्छा कोशन पूछान होने, क्या कि सिच्छा कुछ देख से क्या होता है, जब आप एक छोटे से बच्चे को समाच के लिए तैयार करतے हैं तो क्या उसे, उसके लिए सबसे अच्छे प्रबंद नहीं करते हैं, मतलब सबसे अच्छा उसके बाद दोस्त होता यहाँ पर विरोधियों को लिवार्टी के अधार पर उन बच्चों के बीच जाना है जो समाज की निर्धारक हैं सरकार ने कहा तुम सब 97 पास करो सब को 25 अंका भरांक देंगे ठीक दोस्तों उसके बाद क्या होता कि पिछली बर्ती का विग्यापन पढ़ते हुए 2019 का विग्यापन पढ़ते हुए नई गाडलाइन जारी हुई 1 दिसंबर को दोनों विग्यापनों में साफ लिखा है कि यह कटाप सिर्फ इसी भरती के लिए मानने है जी हैं दोस्तों यह हमने भी आपको बहुत पहले काफी बार बता चुके हैं दोनों विग्यापन हमने पढ़ा था और दोस्तों इतने सब कुछ ऐसा लिखा है कि जो सिच्चक बर्ती में हो रहा है, क्या वो दोस्त आपके 68,500 सिच्चक बर्ती रही हो, क्या वो 69,000, तो साफसा बूरूल ऐसा ही लिखा है कि जो कुछ नियम कानून है, फिर उसी बर्ती के लिए वो मानने हैं। अब तो पॉइंट पंकस सर को भी याद आगे होंगे, तिवारी सर के पहले विज्यापन के बिंदू सर ही बता रहे हैं। 68,000 पांत वो परिच्चा OMR सीट पर नहीं था। ठीक है, एक बड़ा पॉइंट सब सब्जेक्टिव परिच्चा थी या 69,000 बहुए कलपी या तिवारी सर प्रडाम दोनों जीवों। ठीक है, जब आप परिच्चा में सामिल हुए थें, तो आपको पता था कटाप नहीं ह और रिचर्ट जारी करने के ये कोई कटाप तो होगी ही, ये बातों से ओर गोस्तों, उसके बाद क्या हुआ कि साथ जनुरी का सातना देश अपने तैमानकों के अनुरूप जारी किया गया और सिंगल बेंच ने बिना किसी अधिकार के इसे रद कर दिया, और 40-45 का विरुद जाके दिया जो कि अपेक्स कोट में पेंडिंग है, फिर दोस्तों क्या होता है कि सिंगल बेंच में यह तरक की कटाप सिर्फ एक वर्ग सिच्छा मित्रों को फेल करने के लिए लगाई गई, कहा तक सही है, जबकि प्रतिभागी 4,10,000 बच्चे थे और 200 कटाप स चूट, भारांग, सब इन्हें प्रदान किया जा रहा है, लेकिन समानी प्रक्रिया में तो इन्हें पूरी ही करनी पड़ेगी जैसे तिच्छक भरती प्रक्रिया पास करना, तो दोस्तों यह बात कही जा रही है, अभी तक कि जो आपका नॉर्मल चीज़े वो सकता आपको क्लियर करने पड़ेगा, अब यह नहीं कि आप बिना सिच्छक भरती पास करें, यह आपको नौक्री दे दीज़े, तो दोस्तों यहाँ पर मामला चल रहा है, देखिए बात बार बार गुम के आपकी 68500 पर ही आ जा रही है, देखिए इस सिच्छक भरती के दोस्त आपने आपको काफी पहले बता दिया है कि यह तिच्छक भरती में उन्हीं की जीत होगी, जो यह प्रूब कर ले जाए, देखिए 40-45 की जीत दोस्तों कैसे होगी, देखिए हम बता दे रहें, अगर इनको सिर्फ इतना प्रूब करना है कि 88500 की पाल टू आपकी 99000 है, ठीक है, तो आपकी दोस्तों 40-45 कटाप जीत जाएगे 100%, उसके बाद दोस्तों 60 और 65 टीम को बस इतना प्रूब करना है कि 88500 से 99 जास इच्छक भरती का कोई लेना देना नहीं है, तो दोस्तों 60 और 65 की जीत भी 100% सी हो रहें, तो साब साब दोस्तों आप समझ गया होगे कि यह यह 8600 इ चकबरती जो आई थी, उसी के कारण दोस्तों इतना जमेला हो रहा है, ने तो दोस्तों अब तक आप लोगों को नौकरी मिल चुकी होती, कोई केसी ना होता, कुछ होता ही न, और सब कुछ अच्छा होता, तो दोस्तों आप जानते हैं कि उसके बाद आखिर क्या हुआ, फ फिर दोस्तों आपके सिंगल बेंच में कहा गया कि B8 को सामिल करने के कारण कटाब बढ़ाया गया, ठीक है, तो क्या हुआ था सिंगल बेंच में कि जब B8 सामिल हो गया था, इसी कारण से कटाब को बढ़ा दिया गया, फिर सरकार ने कहा, तुम सब 97 पास करो, सब को 25 प्र सर के सारे डाउट क्लियर कर दे रहे, मज़ेदार बैस दोस्तों इसमें चल रही थी, उसके बाद दोस्तों क्या होता कि सिंगल बेंच में कहा गया कि B8 को सामिल करने के कारण कटाब बढ़ाया गया, बीट जो की सुपीरियर क्वालिफिकेशन है, यदि वह परिछा में साम 2018, this is not a requirement of PUNE, ठीक है, समझ रहे ने, PUNE किसे कहते हैं, तो उसके बाद दोस्तों क्या होता आपका, BTC, B8, जो दोनों सरकार द्वारा सुपीरित है, कोई quality point नहीं पा रहे है, फिर भी पच्च में, फिर उसके बाद दोस्तों, जीने भारांक मिल रहा है, वो भी पच्च मे दोस्तों, लेकिन यह कोई तरक नहीं बनता है, कि या, guess marking, ठीक है, ऐसा दोस्तों नहीं कहना चाहिए, कि कोई बच्चा मारने जाता पेपर में, हो सकता है कि मारता है, सबको पता कि अगर कोई question नहीं आता, तो उसमें तुक्का लगाया जाता है, लेकिन दोस्तों, यह कोई points नहीं बनता आपका, फिर उसके बाद दोस्तों, ऐसे पासिंग मार्क कम रखना गलत होगा, तीवारी सर, ठीक है, तो दोस्तों, यहां तक आपकी बाद पहुंच चुकी है, कि भाई, सब कुछ हो चुका है, लेकिन पासिंग मार्क हमें, ज्यादा ही चाहिए, कुछ भी हो जाए, तो दोस्तों, सभी लोग अपने points बता रहे हैं आपके पास परिच्छा के बाद passing मार्क तैय करने का कोई ठोज साच्छे सबूत हो, तो प्रस्तूत करें, अनिता कोट के बेस कीमती समय को बरबाद ना करें, तो दोस्तों, यह टीम रिजवान की तरफ से एक बड़ी अपडेट आती ही, कि ऐसा कहा गया दोस्तों, कोट की यहां पर, उसके बाद दोस्तों क्या होता है, आनत कुमार के केस में जो दिया है, देंगे, लेकिन पहले अगनी परिच्छा लेंगे, देश के भविष्य का सवाल है, तीवारी सर, तीवारी जी की साकारात्मक बहस जारी, बीच बीच में जैसा आप दोरा किये गए सबी प 25% मिल रहा है, तो नियूंतम अहर्ता अंक को पार्तो करेगा, ठीक है दोस्तों कि मतलब इनको जो इन्होंने इतने साल काम किया है, नौकली किये, उसके आदार पर दोस्तों को 25% भरांक दिया जा रहा है, जब पोश्ट की विग्यपति आएगी, सिलेक्षन प्रोसेस तभी से सुरू माना जाएगा, जी यहां दोस्तों भी आपकी पोश्ट के विग्यपति नहीं जारी हुई है, दोस्तों इसमें ये बताया जागा कि आपके आगरा में 100 सीटे हैं, लखनों में 200 सीटे हैं, नौकली के लिए वो चीज़ होती दोस्तों, यह तो भी आपके एक सूप सूपी टेट वैसा एक सूपर टेट, ठीक है, तो इसलिए परिडाम जारी करने के अनुमती एक्सपर्ट द्वारा तैमानक पर ही होना चाहिए, 60-65% कटाप तरकस के अंतिमबार स्री अनिलतिवारी जी बहतरीन तयारी को कोड के सामने रखते हुए, तो दोस्तों यहां पर जो उन्होंने सिंगल बेंच में बात किये होगी, उसी को यहां रिपीट कर रहे, तो दोस्तों इस पर कोड का एक कड़ा रुखाया है, आपके पास परिच्छा के बाद पासिंग मार्क तैय करने का कोई ठोस साचे सबूत हो, तो प्रस्तूस करें, अनिता कोड के बेस केमत समय को बरबाद ना करें, ऐसा टीम रिजवान अनसारी तरब से अपडेट आती है, तो दोस्तों यह एक बड़ी अपडेट थे, आप लोगों के लिए जो बच्ची उनक्तर रजा सिच्चक बढ़ती में, अगर दोस्तों इसमें सच्चाई है, तो दोस्तों एक बड़ी पुना जमा कराया गए, तिवारी सर ने कहा, सिंगल में हमारी बहत नोट की गई, और फाइनल ओडर में संकलित नहीं की गई, एक हद तक वह भी आज सुईकार है, दोस्तों उसके बाद आपकी कोड उठने वाली थी, लेकिन दस मिनिट तिवारी सर ने और मांगा गया, जी ठीक है, तो दोस्तों यही पर तिवारी सर का फाइनल सम्मीशन कंप्लीट होता है, ठीक है, और उन्होंने कहा लाश्ट टाइम कि 40-45 किसी भी कीमत पर सस्टेन नहीं किया जा सकता, बाकी, गुडवत्ता को देखते हुए आप तैय करें क्या उचीत है और क्या अनुचीत, तो दोस्तों तिवारी सर ने जट साब पर यह फाइनल छोड़ दिया कि आप ही खुछ से तैय करने आपको, क्या आपके साब से क्या उचीत होना चीए, क्या अनुचीत होना चीए, 60-45 या 40-45, तो दोस्तों लाश्ट टेम उन्होंने यही बात कहीं कि कि किसी भी कीमत पर, चीए, 240-45 किसी भी कीमत पर सच्टेन नहीं किया जा सकता, तो दोस्तों वो सरकार का पच्छ जानते हैं, आप लोग की 60-65 जो बच्चे सपोर्टर है, 60-65 का और सरकारी पच्छ हैं, तो दोस्तों सभी को चाहिए कि 60-65 कटाप हो जाएगी तभी वो बच्चे नौकरी पाप जी अगली डेट को करेंगे बहत, और दोस्तों उफेंदडर जी 6 नौमबर से करेंगे बहत सुरुः उपनी, और दोस्तों आपकी यहां पर अगली तार익 मुकर्रार होती है, और दोस्तों उसकी तारीक की डेट है 6 नौमबर 2019 समय 2बचकर 15 मिनट, तो दोस्तों आपको एक नेक्स्ट वीडियो में देंगे तो फिलाल दोस्तों आज क्या हुआ सब कुछ आपने देखा सुरू से लेकर आंते तक तो दोस्तों आप लोग फुद इसका conclusion निकाल लिएगा कि किसकी हो सकती है जीत और किसकी हो सकती हार और दोस्तों आज के हिसाफ से जो आपने देखा है ठीक दोस्तों अगली वीडियो में मिलते हैं तब तक के लिए stay connected तो दोस्तों इसकी पूरी conclusion वीडियो आग देर रात तक आपके हमारी YouTube चैनल पर होगी तो दोस्तों चलिए अगर आपको चैनल पनवत तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे जिससे आने वाली वीडियो की stay connected और happy दिवाली